इस वीडियो इस अवैलेबल इन हिंदी, तमिल, तेलुगू और मनी मोर लैंग्विज़ेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें क्कारण आज दने सब्सक्राइब करें तरे अल्टरा चैनल्स के लिए और इस अल्टराण सक्के लिए जाना ठांस आईए आईए सेशाधी नमस्ते नमस्ते क्या समाचार है आपके? पस समाचार क्या? नो न्यूस इस गुद न्यूस जैसे कहते हैं ये बगवान क्या हुआ? प्रफिसर बंडो पाथ गहें मर गए उसमें इतना बुरा मनने की क्या बात है? पैदा हुए तो मरना होदा ही यू मत कहिए डॉक्टर साब ये कोई साधारन प्रोफेसर नहीं एक महान उत्खनन शास्त्रग्य थे एक ग्रेट आर्कियोलोजिस्ट और एक जमाने में मैं उनका असिस्टेंट था आप आर्कियोलोजिस्ट के असिस्टेंट हाँ हाँ और महिने के पचास रुपे तनखा मिलती थी मुझे प्रोफेसर को यकीन था के मालगुडिया और उसका परिसर अत्यंत उत्खनन योग्य है और खोदते खोदते हम दोनों बहुत बड़ा नाम कमाते कमाते बच गे आँ वो सनकी थे जरूर परबाद थी आदमी में मेरे ख्याल में भारतलश के जमीन का शायदी को यह ऐसा भाग हो जिसे ही इस आदमे न नख होदा हो उन्हें देखते हैं ऐसा लगता था जैसे वो इस युक्के नहीं है अपने एकोज में मस खाने पेने की जागने से उनकी उन्हें होशी ने रहता उनका विश्वास था कि प्राचीन रोम की सभ्यता मालगुडी से जुड़ी है और मालगुडी में इस बात का सबूत है बारहाल यहां पहुँचते उन्होंने मुझे बुलवाया मैं तो दंगी रह गया कि वो महान व्यक्ती अपने सामने कुछ अजीब पुरानी निखमी टूटी-फूटी चीजों का भंडार बिखेरे हुए जमीन पर बैठे थे नमस्ते सर प्रदेश आदरी? यस सर अच्छा किया तुम आ गए इस परदेश के पुरा तत्वे समन्दी चीजों के बारे में तुम क्या जानते हो? तर वो क्या है? जैसे आप जानते हैं, यहां तो कोई काम धंग से नहीं होता हाँ कभी कबार यहां के गवार, किसानों को खेत जोते समय यहां के लोग पुरा तत्व शास्त्रियों को कबर खोदू ग्रेव डिगर्स केते हैं सर क्या, यह सब बदलना चाहिए? हाँ सर कल से काच, धातू या मिट्टी के कोई भी चीज भेकी नहीं जाएगी बिल्कुल नहीं सर हमें कुछ लक्षों की और गाड़ियों की ज़रूरत पड़ेगी और हाँ, अखबार वालों को हमारे हर काम की खबर मिलनी चाहिए सर, अपनी बढ़ाई नहीं करना चाहता, फिर भी मैं खुद पार्क टाइम पत्रकार हूँ और आप बेफिकर रहें कि हमारे डिगिंग्स के उत्खनन के सारे समाचार देश के सारे अखबारों में छपेंगे बहुत अच्छा, कल सुबद 6 बजे ही काम चुरू कर देंगे जी सर बत्वारों में जी सरे लंपेंगे सरय अचरिख लो अगल र अपने अगल हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है ताफ सार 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 मेरे ख्याल में तो यो टुकडा काफी विकार है नॉनसेंस क्या वक्ते हो वो शेशादरी तुम समझते हैं क्यों नहीं हमें बहुत बड़े आवेशकार के द्वार पर खड़े हैं हमें उस ठीले को खोज निकालना है जिसके नीचे एक बड़ा शहर गळगया है ऐसा शहर जिसकी संस्किर्टी जिसकी सभेता मुहिंजोदारों और हड़पा सरी पुरानी हो एसी एक प्राचीन नागर्टा पर सिर्फ मेरा अधिकार होना चाहिए सिर्फ मेरा और किसी के नहीं फिर हम इत्तिहास बना सकते हैं सर ये कोई काम का होगा ये काच का टुकड़ा कोई शाधारन खोज नहीं है ये एक बहुत महत्वपुर्ण कड़ी है हमारे लिए प्लोरंस का है ये पाचवी शताब दी तक इसका प्रचन काफी रहा दुनिया में और कहीं ऐसा काच नहीं मिलता ये आज को पल्टा के रख देंगे हम ये आज को पल्टा देंगे जी मैं आपकी बात से पूरन सहमत हूँ लेकिन इस कमवक्त बिजली ने अगर सातना छोड़ा होता तो हम अपने इन आविशकारों को कम से कम ठीक से तो देख लेते चार दिन होगे जब से ये बिजली देख आहां इन छोटी अर्चनों से परिशान मत हो पड़ी सावधानी के साथ आगे बढ़ना होगा हमें अपनी आखें खुली रखो हम एक बहुत बड़े एतिहासिक अविशकार के द्वार में खड़े हैं वाह इस कड़ी धूप में बस किसी की जरूरत थी आख यह प्रॉफेसर कब वापस जाएंगे प्रॉफेसर और वापस क्यों प्रॉफेसर वापस चले गए तो हम दोनों को तनखा कौन देगा है है तुम यहां खोदना शुरू करो पर यह तो खड़ा पत्तर है तो क्या हुआ खोदो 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 कर दो खोदो खोदो लोगा! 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 करते हैं प्रफिसर साथ, प्रोफिसर साथ, प्रोफिसर साथ, प्रोफिसर साथ, तर देखिए मुझे क्या मिला, करता है क्या मुझे, क्या स्वेश. तेशादरी, तेशादरी, तेशादरी सर, पेशा किया मूर्थी पुरातन रोम की है, ए रोमन इमेच मुझे भी यही लगा था और इस प्रकार हमारे प्रफेसर सर्वश्री बंडो पाध्याई जी आज इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि ये मूर्थी और किसी की नहीं पर चोथी शताब जी के महान रोमन एम्परर महाराजा टाइबेरियस दो की है इस महान कारी में इस नाचीज का भी थोड़ा सा हाथ रहा है और अपने इस आविश्कार पे हमें इतना भरोसा है कि हम दावे के साथ कह सकते हैं कि वो दिन भी दूर नहीं जब अंतर राश्ट्रिय पुरा तत्तों संस्था भी हमें बुलाकर सम्मान करेगी समस्कार नहीं पर पर मिस्टर शेशादरी आप ना कैसे कह सकते हैं कोई छोटी मोटी नोक्री तो नहीं है यह मदरास उन्वर्सिटी की आर्केजिकल डिपार्टमेंट के प्रमुख का पोस्ट है यह माफ किजिये सर मुझे जाना ही होगा इतिहास को मेरी जरूरत है सर, सर, सर क्या है माफ किजिये सर मैं एक समवाद आता हूँ सर आपकी जो रोमन इमेज पर पुस्तक है वो कब प्रकाशित होगा रही कुछ कह नहीं सकते ऐसे मामले में देर तो लगी ही जाती है कुछ दस-पंदरा दिन लगेंगे और एक प्रशन सर, क्या ये सच है कि आपका ये जो अन्षदान है हिंदुस्तान के इतिहास को एक सुनेरा मोड देगा? भारती ये इतिहास ही नहीं, आरे विश्व का इतिहास अब और सवाल मत पुछेगे, मैं बहुत बिजी हूँ चेशादरी जल्दी यहाँ आओ अब जल से जल सिराल पहुचना होगा बहुत अच्छा सर, कब निकलेंगे हम? हम नहीं, तुम मैं? अकेले? हाँ, मुझे उत्तर हिंदुस्तान जाना होगा जेसल मेर में एक राजमहल सुधारने का काम मिला है मुझे उत्तर हिंदुस्तान, हिमाले के तले, कश्मीर, लखनाव, जैपूर वा, अच्छा हुआ, मुझे भी छुट्टी की सक्त जरूरत है छुट्टी मनाने के दिन अभी आए नहीं पहले सिराल का सारा काम खत्म हो जाए पर इतनी जल्दी क्या है सर? नदी में जहां वो मूर्ती मिली उस जगे की गहराई नापनी होगी तुम्हें पारी जरूरतों के सूची आफिस में तुमाहे टेबल पर है यह सर पानी में खुदो और उस जगे की गहराई नापो जहां वो मूर्ती मिली थी प्रफेसर को चाहिए अस्ते क्यों हो? मुझे तैरा नहीं आता साब आप इसी आलाके के हैं? जी साब बदकिस्मती से यही का रहने वाला हूं कुछ पता भी है आपको क्या कह रहे हैं आप यह जगा जहां आप बैठे हैं यह जगा नहीं है एतिहासिक स्थल है जिसकी महिमा आप नहीं जानते एतिहासिक? इसी जगा पानी में मुझे एक मूर्ती मिली मूर्ती? जहां मूर्ती मिली आपको? रूम की मूर्ती वो कहा है? रूम, युरप में जहां सफेद चमणी वाली लोग रहते हैं उस मूर्ती का हात नाक कुछ नहीं है ना? नहीं है अख़़ार में पढ़ा आपने? नहीं अख़़ार कौन पढ़ता है? नहीं तो फिर किसी ने बताया होगा? नहीं आप इस मूर्ती के बार में और कुछ जाना चाहते हैं चलिए मेरे साथ तुम यहीं रहो यह हैं हमारे पुरुजों का मंदर अब यहां कोई नहीं आता असल में यह द्वारपालों को की जोडी थी साब आपको नदी में जो मूर्ती मिली न वो इसी जोडी में से एक होगी वो पैर देख रहे हैं आपको वो दूसरे द्वारपाल के हैं यह मालगुडी के शिलपकार ने बनाये थे बारा साल पहले आप ठीक तो है ना हाँ है ठीक हो तो फिर तो फिर यह नदी में कैसे बहुंचा वो एक लंबी कहानी है साथ हमने यहां एक पुजारी रखा था जब उसके पिटाजी गुजर गए तो वो यहां का पुजारी बन गया वो था तो बहुत हस्मुक किसम का और जब कोई त्योहार होता तब तो पूछो ही मत अपने सारे काम वो बड़ी अच्छी तरह से करता पर कुछी दिनों में हमारे कानों पर एक बात पड़ी सुना कि वो पीता बहुत था पहले तो हम इस बात का विश्वासी नहीं कर पाए मगर धीरे धीरे वो अपने सही रंग दिखाने लगा साब वो तो सुबह से शाम नशे में धुत रहता चाहे कोई त्योहार ही क्यों नहूँ पूजा भी नशे में ही कर देता एक भारतो साहब दीवाली के दिन वो जूमता हुआ मंदिर से बाहर निकला अब आप ही बताईए एक पूजारी के लिए इससे बड़ा और कौन सा पाप हो सकता है अगर उसका एक प्यकड़पन हम इस उम्मीद को लेकर सह रहते कि किसी दिन भगवानी उसे सबग सिखाता इसलिए हमने उसे नौकरी से निकाला तक नहीं पर जब हमने इन मूर्तियों को यहां स्तापित करवाया तो कहने लगा कि ये मूर्तिया उसे घूरती है और उसे को ताक्ती रहती है मंदिर के भीतर जाने का वो एक पल बनो उसके लिए जानलेवा बन लिया था मंदिर के भीतर, बाहर, आना, जाना उसके लिए एक समस्या ही बनी रही धीरे धीरे उसकी शिकायते बढ़ने लगी कहने लगा कि वो मूर्तियां उसकी पीट में घूसा मारती हैं लात मारती हैं कभी कभी तो वो हमें घा और खरोचे भी दिकाता हमने उसे बताया कि अगर बिना शराब के एक बूंद के वो मंदिर में जाता तो हम उसकी शिकायतों के बारे में कुछ करते पर वो कहता कि अगर पल भर के लिए भी उसने एक मूर्ति पर से आखे उठाई तो दूसरी मूर्ति उसे पीछे से मारती कुछ ही दिनों में मूर्तियों को सबक सिखाने का तरीका उसने खुद ही डूर निकाला वो हाथ में मुग्री लिए घूमने लगा और हर घूसे का हर लात का जवाब उस मुग्री के मार से देता इन मूर्थियों को देखकर लगता है कि बाई तरफ की मूर्थी ज़्यादा शैतान रही होगी बात इस हद तक पहुंची कि एक दिन मूर्थी ही तूट गई दूसरे दिन सुबा एक और कहानी शुरू हो गई कहने लगा कि उसने अपनी आँखों से मूर्थी को नदी में छलांग लगाते हुए देखा और कहा पहका था ये किसी को नहीं मालूप अगर आप मुझे वो अपनी रोमन मूर्थी बता दे तो शायद नहीं अब उसके कोई जरूरत नहीं मेशाप और की मारी प्रमाल देक्षे मेशाप पैसे मेरे टेंड़ाते हैं जरूरत वो अपिजना कॉपार मेशाप बितानाओ ये जरूरत आपक़ाया है अलो मैं सेशादरी सर माल गूडी से वाज जटो नके वर मेरे काम कैसे चल रहा ठीक है फून क्यों किया सर वो रोम की मूर्ती रोम की मूर्ती नहीं मालगुडी की मालगुडी में बनी रहे मूर्ती है क्या हाँ सर मंदिर के द्वारपालक की मूर्ती है बस कुछ बारा साल पहले यहीं मालगुडी में बनी थी सारी दुनिया के सामने उल्लू गदे बन गया हम आज सर, मुझे भी अफसोस है सर, वो मेरे सारे लेख है और आपके सारे कागजाज का क्या करो जला दो से शाद लिए, उसरादी को जला दो पर सर, वो सा बद्रास में है बद्रास जाके जला दो उसे जै सर, और वह टाइब्यm , रोमन मुर्ती की mı मालगूडी की मुर्ती का क्या करो सर समंदर में भेट दो उसे सर सर वह मैं प्रेस रिपर्टोर। ॰hältना से आप वी को मिलने आया हूँ रोमन इमिश के बारे में आपकी क्या रहा है औरे निकल जाओ यहाँ से तो यह रही प्रफिसर बंडोपाद ध्याई जी की कहानी, एक ऐसी कहानी जिससे इतिहास की दिशा ही बदल जाती, अब मेरी प्रार्थमा यही है कि वो मुर्ती बंगाल की खाड़ी में ही पड़ी रहे, और भगवान न करे कोई बड़ी मचली उस मुर्ती को निगल जाए, और किसी दिन किसी प्राफिसर के टेबल पे वो मुर्ती फिर जा पहुंचे, अच्छा वो किसा सुनाया मैंने आपको चाहे एक बड़ी भेल मचली मुझे निगलने आई थे, नहीं, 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 आज नहीं, फिर कभी, नहीं? Spes आ आ आ आ आ आ